Namaskar doston, aaj ke is video mein हम बात करने वाले हैं दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि EPFO ने PF पोर्टल पर टू स्टेप वेरिफिकेशन को लागू कर दिया है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम आप लोगों को बताते हैं कि टू स्टेप वेरिफिकेशन क्या होता है। दोस्तों, अगर किसी भी वेबसाइट या पोर्टल पर लॉगिन करने से पहले आप लोगों को टू स्टेप से गुजरना होता है, उसे टू स्टेप वेरिफिकेशन कहते हैं। इसी तरह से दोस्तों EPFO ने अपने पोर्टल पर टू स्टेप वेरिफिकेशन को लागू कर दिया है। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को दिखाते हैं किस प्रकार से जो है टू स्टेप वेरिफिकेशन जो है लॉगिन होता है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले UAN नंबर डालते हैं, पासवर्ड डालते हैं, कैप्चा डालते हैं और साइन बटन पर जब क्लिक कर लेंगे हैं तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं लिखा हुआ आ गया है कि OTP has been send registration mobile number और आखिरी का मोबाइल नंबर नंबर का यहाँ पर चार अंक देखने को मिल रहा है। इस मोबाइल नंबर पर जो है OTP भेज दिया गया है। OTP ID number सोलह और अठारह दिया गया है। तो दोस्तों इस तरह से जो है दूसरे सेटअप से गुजरना होता है। पहला स्टेप तो मैंने फॉलो कर, जिसमें हमने अपना UAN नंबर डाला, पासवर्ड डाला, कैप्चा डाला, लॉगिन कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे हम OTP डालेंगे, कैप्चा डालेंगे और सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो हम पोर्टल में लॉगिन हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से जो टू स्टेप वेरिफिकेशन को EPFO ने लागू कर दिया है। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया अपडेट है EPFO द्वारा। हमारे PF पोर्टल पर जो है अब कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता बिना हमारे मर्जी के, बिना हमारे OTP दिए हुए। लेकिन दोस्तों जब से ये जो है OTP वाला सिस्टम लागू हुआ है कि OTP द्वारा आप लॉगिन करेंगे, इससे बहुत सारे PF मेंबर को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और वो uanportal में लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। अब दोस्तों आप सोच रहे हो क्यों लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा क्या हुआ जो लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि जब अपने UAN नंबर डालते हैं, पासवर्ड डालते हैं, कैप्चा डालते हैं और साइन बटन पर जब क्लिक कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि आपके UAN से लिंक मोबाइल नंबर पर OTP भेज दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम ये स्टार्ट होता है कि बहुत सारे PF मेंबर ऐसे हैं जिसका UAN के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर या तो खो गया है या फिर बंद हो गया है और उनका OTP जो है उन्हें नहीं मिल पा रहा है। तो अगर OTP नहीं मिलेगा तो वो uanportal पर लॉगिन किस प्रकार से हो पाएंगे। ये समस्या दोस्तों बहुत सारे PF मेंबर के साथ देखने को मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों उसका UAN से लिंक मोबाइल नंबर उनके पास है ही नहीं, या तो खो गया है या फिर उनका मोबाइल नंबर जो है बंद हो चुका है, सिम जो है बंद हो चुका है, तो OTP उनको कहाँ से प्राप्त होगा, कैसे OTP डालेंगे। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम बहुत सारे PF मेंबर के साथ देखा गया है और वो बहुत सारे PF मेंबर जो परेशान है और कमेंट कर रहे थे कि हम किस प्रकार से लॉगिन करेंगे। हालांकि दोस्तों आपको बता दें कि EPFO ने बहुत टाइम पहले ही एक अपडेट किया था, जिस अपडेट में EPFO ने बताया भी था जब हम uanportal पर लॉगिन हो जाएंगे, लॉगिन होने के बाद यहाँ पे दोस्तों मैनेज वाले ऑप्शन पर जाएंगे और कॉन्टैक्ट डिटेल में जब हम जाएंगे, कॉन्टैक्ट डिटेल में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं चेंज कॉन्टैक्ट डिटेल में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि आधार लिंक मोबाइल नंबर, यानी कि दोस्तों EPFO ने बहुत समय पहले ही ये अपडेट कर दिया था कि जिसमें आप लोगों को अपना आधार से लिंक मोबाइल नंबर को uanportal से लिंक करना अनिवार्य कर दिया था।
लेकिन दोस्तों बहुत सारे PF मेंबर ने इस पर ध्यान नहीं दिया और अभी उनका मामला ये बन चुका है कि वो uanportal पर लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। अगर दोस्तों आपने यहाँ पे अपना आधार से लिंक मोबाइल नंबर अपडेट कर दिया होता तो आपके साथ ये प्रॉब्लम नहीं आता। दोस्तों बहुत सारे PF मेंबर का प्रॉब्लम ये होता है कि अपडेट को ढंग से नहीं समझ, उनको पर ध्यान नहीं देते हैं और जो है बात सोचते हैं कि बाद में। पहले दोस्तों ये आपको बता दें कि EPFO ने जब बोला था कि आधार से UAN को लिंक कर ले, तो बहुत सारे PF मेंबर ने आधार से UAN को लिंक नहीं किया, जिसके कारण क्या होता है कि वो uanportal पर लॉगिन नहीं हो पा रहे हैं और उनका जो आधार UAN से लिंक भी नहीं हो पा रहा है, कोई कर भी नहीं रहा है। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे जब ये अपडेट आया था, इसके बाद दोस्तों इस अपडेट में बहुत सारे PF मेंबर ने ध्यान नहीं दिया और अब उनके साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है कि जो वो uanportal पे लॉगिन नहीं कर पा रहे, क्योंकि उनका UAN से लिंक मोबाइल नंबर जो है वो खो गया है और OTP जो है UAN से लिंक मोबाइल नंबर पे आ रहा है, आधार से लिंक मोबाइल नंबर पे नहीं आ रहा है। अगर दोस्तों आप यहाँ से यहाँ पे जो है अपने आधार से लिंक मोबाइल नंबर को uanportal से भी लिंक कर देते तो आपको ये दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं कि अगर आपका मोबाइल नंबर खो गया है और आप uanportal पर लॉगिन करना चाहते हैं या आपका मोबाइल नंबर जो है बंद हो गया है तो किस प्रकार से लॉगिन कर पाएंगे। दोस्तों सबसे पहले तो आपको मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि बिना OTP डाले हुए आप uanportal पर लॉगिन नहीं हो पाएंगे और अपना uanportal नहीं खोल पाएंगे। तो दोस्तों आपका मोबाइल नंबर बंद हो गया है या खो गया है तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों के पास क्या समाधान है, केवल एक ही समाधान है कि आप लोगों को क्या करना है कि अपने employer से बात करना है, अपने employer को बताना है कि सर ऐसे ऐसे बात है, EPFO में ये अपडेट आया है और इस अपडेट की वजह से क्या होता है कि मेरा मोबाइल नंबर तो खो गया है, uanportal में जो लिंक था वो खो गया है और अब उसको मैं अपडेट करवाना चाहता हूँ, दूसरा मोबाइल नंबर डालना चाहता हूँ। तो आप अपने employer से बात करें, उनको बताएं। अगर दोस्तों आपको अपने UAN में अपना मोबाइल नंबर चेंज कराना है तो इसके लिए दोस्तों आपका employer ही आपका मदद कर सकता है और कोई व्यक्ति आपका मदद नहीं कर सकता है, क्योंकि employer द्वारा ही आपका मोबाइल नंबर अब चेंज किया जा सकता है। और दोस्तों आपको एक बात और बता दें कि आपका employer जब आपका मोबाइल नंबर चेंज करेगा और आप उन्हें मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए जब मोबाइल नंबर देंगे वो आधार से लिंक होना चाहिए, तभी आपका uanportal पे मोबाइल नंबर चेंज होएगा और आधार से लिंक मोबाइल नंबर ही अपडेट होएगा। अगर आप दूसरा मोबाइल नंबर यहाँ पर अपडेट करने जाएंगे, अगर पहले से अपडेट जो मोबाइल नंबर है वो आपके पास है तो ठीक है, अगर नहीं है तो यहाँ पे दोस्तों अगर अपडेट करने जाए जाएंगे और नया मोबाइल नंबर जब हम एंटर करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर चेंज नहीं होगा। जो आधार से लिंक मोबाइल नंबर है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे आप लोगों को डालना होगा, तभी आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे चेंज हो पाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें, जो अगर मोबाइल नंबर अपडेट करवा रहे हैं तो आपका आधार से लिंक मोबाइल नंबर ही होना चाहिए, तभी आप अपडेट करेंगे। और अगर दोस्तों जिन व्यक्ति का लॉगिन हो रहा है और आधार से लिंक मोबाइल नंबर अपडेट नहीं कर रखा है, अगर वो चाहते हैं कि आधार से लिंक मोबाइल नंबर अपडेट करना है तो दोस्तों इसके लिए मैंने पहले ही वीडियो बना रखा है, एंड स्क्रीन में आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप अपने आधार से लिंक मोबाइल नंबर यहाँ पे अपडेट कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके लिए सेफ भी होगा, सुरक्षित भी होगा। दोस्तों EPFO द्वारा बहुत बढ़िया अपडेट किया गया है, मुझे अपडेट बहुत बढ़िया लगा और इस अपडेट से हमारा जो है अकाउंट सुरक्षित हो चुका है, सेफ हो चुका है। लेकिन दोस्तों EPFO को जो ये OTP वाला सिस्टम जो है लॉगिन टाइम में OTP आ रहा है, इस OTP को आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर देना चाहिए था, तो इससे जो जितने PF मेंबर जो लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं उनके साथ समस्या नहीं आता और वो आसानी से लॉगिन कर पाते। दोस्तों आपके विचार में क्या राय है कि OTP system जो EPFO ने लागू किया है वो आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर आना चाहिए था या UAN के लिंक मोबाइल नंबर पर ही आना चाहिए था? जो भी आपका विचार हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।